नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम उज्जवल और आप देख रहे हैं myPathshala. Time and work का एक और लेक्चर आपके सामने लेके आया हूं और आज हम डिस्कस करने वाले हैं time and work में एक टर्म होता है एफिशिएंसी। इस एफिशिएंसी का इस्तेमाल करके बहुत सारे क्वेश्चन बनाए जाते हैं, बहुत सारी वैरायटीज़ बनाई जाती है। आज हम उन सारी वैरायटीज़ को कवर करेंगे और मैं देखोगे कि मैं सारे क्वेश्चन को बिल्कुल आसान बना दूंगा आज की क्लास में। अगर आप में से कोई बच्चा नया हो तो एक तो सारी वीडियो सीक्वेंस से देखिए, lecture 1, lecture 2, lecture 3, lecture 4 इस सीक्वेंस में देखिए, क्योंकि प्लेलिस्ट सबका बना हुआ है। कई सारे चैप्टर मैंने बना दिए, सबकी प्लेलिस्ट आप एक्सेस कर सकते हो। अपना पूरा का पूरा इंटायर कोर्स कवर कर सकते हो हमारी प्लेलिस्ट से, क्योंकि मैंने इसमें बेस भी पढ़ाया है और इसका एंड पॉइंट भी पढ़ाया है। तो जब भी कोई चैप्टर स्टार्ट करोगे तो उसमें आपको सारे कंसेप्ट मिल जाएंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन जरूर हिट कीजिएगा, कोई सुझाव हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। आज हम बात करने वाले हैं एफिशिएंसी की। अगर हम बात करते हैं एफिशिएंसी की तो सबसे पहले जो है एफिशिएंसी की बेसिक डेफिनेशन आपको पता होना चाहिए। एफिशिएंसी को अगर हम ई से रिप्रेजेंट कर दें तो आप में से किसी को दिक्कत होगी? होना तो नहीं चाहिए, अगर है तो पालो दिक्कत, समझना पड़ेगा। जो एफिशिएंसी होती है इसका फॉर्मूला होता है total work upon number of days, number of days. या अगर डेफिनेशन वाइज बोला जाए तो ये इसको बोलते हैं हिंदी में या अंग्रेजी में work in, work done in one day, one day. Hindi में बोले तो एक दिन में किया गया काम, एक दिन में किया गया काम, ये बोली जाती है एफिशिएंसी। जैसे अगर टोटल वर्क 30 यूनिट है और 10 दिन में काम खत्म हो रहा हो तो जो इसकी एफिशिएंसी निकल के आ जाएगी वो 3 निकल के आ जाएगी, एग्जाम्पल के फॉर्म में है। जब भी हम कोई चीज़ पढ़ते हैं तो सबसे पहले हम उसका जनरलाइज वर्जन देखते हैं, फिर हम धीरे-धीरे नंबर्स पे मूव करते हैं। तो अगर हम बात करते हैं एफिशिएंसी की, तो एफिशिएंसी अगर मैं यहाँ से निकालूं तो एफिशिएंसी को मैं ये कह सकता हूं कि एफिशिएंसी यूनिवर्सली प्रोपोर्शनल होता है नंबर ऑफ डेज के, नंबर ऑफ डेज के। अब इसका इस्तेमाल कब करते हैं? इसका इस्तेमाल ऐसे करते हैं, मान लो अगर मैं बोलूं कि ए जो है 3 दिन में कोई काम करता है, ठीक है ना, बी जो है 4 दिन में कोई काम करता है। ए किसी काम को कंप्लीट करने में 3 दिन लेता है, बी किसी काम को कंप्लीट करने में 4 डेज लेता है। और मैं बोलूं कि एफिशिएंसी ए का अपॉन एफिशिएंसी बी का बताओ, इन दोनों का रेशियो बताओ, तो इन दोनों का रेशियो पता कैसे निकलता है? इन दोनों का रेशियो ऐसा निकलता है कि बी का नंबर ऑफ डेज ऊपर और ए का नंबर ऑफ डेज नीचे। तो ए की एफिशिएंसी 4 होगी, बी की एफिशिएंसी 3 होगी, इस रेशियो में होगी। नंबर ऑफ डेज जिस रेशियो में होता है उसके जस्ट रिवर्स रेशियो में होता है इनकी एफिशिएंसी।
ये इससे हम आउटकम निकालते हैं। इन चीज़ों का इस्तेमाल क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त करेंगे। और ई मैं बोलूँ तो टोटल वर्क के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। जो ई होता है ये टोटल वर्क के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। इन्हीं बातों का इस्तेमाल करके जो है हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। बस इतना ही सीखना है इसमें, बाकी तो क्वेश्चन चलेंगे वन बाई वन, क्वेश्चन पढ़ेंगे, क्वेश्चन के वेरिएशन देखेंगे और उन्हीं वेरिएशन से समझेंगे कि इफिशियंसी वाले जो क्वेश्चन है वो इफिशियंसी वाले क्वेश्चन कैसे सॉल्व मतलब आते हैं और कैसे उनको टैकल करना होता है। जैसे एक सबसे साधारण क्वेश्चन लूंगा मैं इस चीज़ को समझाने के लिए। सबसे पहला क्वेश्चन है, तपस मिहिर से दो गुना तेजी से काम करता है, यदि वह दोनों मिलकर एक कार्य को बारह दिन में पूरा करते हैं तो तपस अकेले उसे कितने दिनों में पूरा कर सकता है। अगर मैं आपको बोलूं कि तपस को टी से लिख दूं और मिहिर को किससे लिख दूं, एम से लिख दूं, तो इफिशियंसी जो तपस की है वर्सेस इफिशियंसी जो मिहिर की है, इसका रेशियो क्या दिया हुआ है, ध्यान से देखिए। तपस मिहिर से दो गुनी तेजी से काम करता है, तपस मिहिर से दो गुनी तेजी से काम करता है, तपस दो गुना तेजी से काम करता है, मतलब मिहिर अगर एक यूनिट काम करता है तो तपस जो होगा वो दो यूनिट काम करेगा, मतलब इनकी इफिशियंसी का रेशियो टू रेशियो वन है। तपस मिहिर से दो गुना ज्यादा एफिशिएंट है, दो गुना ज्यादा एफिशिएंट है। अगर मैं दोनों को ये निकाल लूं कि तपस का और मिहिर का एफिशिएंसी का सम कितना होगा इसी के फॉर्म में, तो अगर इसकी दो है इसकी वन है तो दोनों का सम तीन होगा। कितना होगा? दोनों का सम तीन होगा। और बोल रहा है कि क्या कि तपस और मिहिर इसी काम को बारह दिन में करते हैं। क्या काम करते हैं? बारह दिन में करते हैं। अगर मैं टोटल, टोटल वर्क निकालूं, क्या निकालूं? टोटल वर्क निकालूं, तो टोटल वर्क होता क्या है? Efficiency into efficiency into number of days, number of days, efficiency into number of days. Efficiency दोनों की कितनी है? तीन, और नंबर ऑफ डेज कितना लिखा है? बारह। क्या लिखा है? बारह। तो बारह ते अड़तालीस टोटल वर्क हो गया, अड़तालीस यूनिट टोटल वर्क हो गया। अब इफिशियंसी मुझको तपस की पता है दो है और इफिशियंसी मिहिर की पता है वन है और टोटल वर्क पता है, और टोटल वर्क अगर पता है तो हम दोनों द्वारा इंडिविजुअल लिया गया नंबर ऑफ डेज निकाल सकते हैं। क्या निकाल सकते हैं? नंबर ऑफ डेज निकाल सकते हैं। किसका पूछा है? तो तपस का पूछा है। तो तपस की इफिशियंसी दो है, टोटल वर्क अड़तालीस है, तो अड़तालीस बटा दो कितना हो गया आपका? चौबीस दिन में पूरा का पूरा काम वो खत्म कर देगा। कितने दिन में काम खत्म करेगा? चौबीस दिन में। एक तो ये तरीका ये है जब हम इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दूसरा तरीका और होता है जब आपकी समझ अच्छे से डेवलप हो जाती है तो इसी क्वेश्चन को कुछ इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं हम। जरा ध्यान से देखिएगा, हम तपस की बात कर रहे हैं, मिहिर की बात कर रहे हैं, तो हमें ना तपस का नंबर ऑफ डेज पता है ना मिहिर का नंबर ऑफ डेज पता है, ठीक है ना।
हमको ना इसका पता है ना इसका पता है। हम क्या काम करते हैं, हमें ये पता है तपस और मिहिर मिल के कितने दिन में काम कर रहे हैं, बारह दिन में काम कर रहे हैं। और हमको ये पता है कि जो मिहिर है अगर एक काम एक दिन में करता है तो तपस दो काम कर लेगा, एफिशिएंसी का रेशियो मिलता है। तो हम क्या काम करते हैं, इन दोनों का जितना सम आता है, इन दोनों का सम तीन आता है, तो तीन के रेशियो में हम टोटल वर्क मान लेंगे इसके गुणे में, तो बारह तेई अड़तालीस हम टोटल वर्क मान लेंगे। क्या मान लेंगे, बारह तेई अड़तालीस वर्क मान लेंगे। अब यहां से अगर हम एफिशिएंसी दोनों का निकालते हैं तीन हो जाएगा, इसकी एफिशिएंसी दो होगी, इसकी एफिशिएंसी वन होगी। ये कितना नंबर ऑफ डेज लगाएगा, ये लगाएगा चौबीस दिन लगाएगा, और ये वाला जो लगाएगा इसी काम को अकेले करने में अड़तालीस दिन लगाएगा। आप उस तरीके से भी काम कर सकते हो, और दिमाग अगर आपका डेवलप हो गया है और सोच अगर प्रैक्टिस से डेवलप हो गई तो आप इस चीज़ को डायरेक्टली ऐसे ही काम कर सकते हो फॉर्मुलेट करने के बजाय। ये जैसी ही प्रैक्टिस हो जाती है बहुत आसान हो जाता है आपके लिए क्वेश्चन सॉल्व करना इस तरीके से। चलो अगला प्यारा सा क्वेश्चन देखते हैं और समझते हैं इसी कंसेप्ट को कैसे अप्लाई करेंगे। ए बी की तुलना में दो गुना अच्छा है कामगार है, बी सी से दो गुना अच्छा कामगार है। यदि ए और बी मिलाकर एक कार्य को चार दिनों में पूरा कर सकते हैं तो सी इसे स्वयं कितने दिनों में कर सकता है? अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बस आपको समझना है ये सब। जब हम बोलते हैं कि ए बी से दो गुना अच्छा काम कर रहा है, इसका मतलब है ए बी से दो गुना ज्यादा इफिशियंट है, मतलब बी की इफिशियंसी वन है तो ए की इफिशियंसी दो है। ध्यान से देखिए, बी सी से दो गुना काम करता है, तो अगर मैं ए की बात करूं, मैं बी की बात करूं, मैं सी की बात करूं, ध्यान से देखना, तो जो अगर मैं सी को एक मान लूं तो बी कितना है, इसकी इफिशियंसी दो है और ए की इफिशियंसी चार है। कितनी इफिशियंसी है, चार है। अब क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि ए और बी मिलकर, ए और बी मिलकर एक कार्य को चार दिन में पूरा करते हैं। ए और बी मिलकर काम को कितने दिन में, चार दिन में पूरा करते हैं। तो मैंने आपको क्या बोला, मैंने आपको बोला कि इन दोनों का सम कितना हो गया, चार दो छह, और इस रेशियो के मल्टीपल में यहां पे हम टोटल वर्क मानेंगे, तो चार दो छह इनको जोड़ दो, कितना हो गया छह। इस छह का चार में गुणा करके टोटल वर्क मान लो, छह चौका चौबीस, तो हमने टोटल चौबीस यूनिट वर्क मान लिया। इसका मतलब है कि ए प्लस बी की कंबाइंड इफिशियंसी कितनी हो गई, छह इफिशियंसी हो गई। या हमें को ऐसे ही पता है चार दो छह हो गया तो इफिशियंसी चार है, नंबर ऑफ डेज है, तो टोटल वर्क कितना निकल गया चौबीस। अगर चौबीस टोटल वर्क निकल गया, इसकी इफिशियंसी चार है, इसकी इफिशियंसी दो है और इसकी इफिशियंसी वन है, इसकी इफिशियंसी चार, इसकी दो इफिशियंसी, इसकी वन इफिशियंसी है, तो टोटल वर्क आपको पता चल गया और तीनों की इफिशियंसी पता है, ए की चार, बी की दो और सी की एक। तो अगर आप ए का निकालना चाहोगे तो ए जो टोटल नंबर ऑफ डेज लेगा चौबीस बटा चार लेगा, बी जो लेगा वो चौबीस बटा दो लेगा और सी जो लेगा वो चौबीस बटा एक लेगा, चौबीस बटा एक डेज लेगा। ये तीनों की निकाल लिया अपन ने। किसकी पूछा है, सी कितने दिन में पूरा काम कंप्लीट कर सकता है, तो सी कंप्लीट कितने दिनों में काम कर सकता है, चौबीस दिनों में कंप्लीट कर सकता है। अगर यही ए का पूछता तो छः दिन, और अगर बी का पूछता तो दो, सॉरी बारह, और इसका था तो चौबीस। इसमें सी पूछा है, बी भी पूछ सकता था, ए भी पूछ सकता था, तो किसी का भी निकाल के बता सकते थे। तो इफिशियंसी के क्वेश्चन कुछ इस तरीके से, जो सबसे हल्के क्वेश्चन आते हैं, कुछ इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं। अब चलो आगे चलते हैं। ज्योति एक काम का तीन बटा चार हिस्सा बारह दिनों में कर सकती है। तीन बटा चार अगर बारह दिनों में कर सकती है तो टोटल काम कितने दिनों में करेगी ज्योति? ज्योति को जे से लिख दें तो टोटल काम ये कितने दिनों में करेगी? सोलह डेज में करेगी। माला ज्योति से दो गुनी कुशल है, माना ज्योति से दो गुनी कुशल है, तो मैं टोटल वर्क भी सोलह ही मान लेता हूं, टोटल वर्क भी सोलह ही मान लेता हूं। तो ज्योति की इफिशियंसी कितनी आ जाएगी? एक इफिशियंसी आ जाएगी। माला क्या है, ज्योति से दो गुना ज्यादा इफिशियंट है, तो अगर ये एक यूनिट करती है तो ये दो यूनिट करेगी। काम तो टोटल सोलह ही है। तो पूछा जा रहा है कि माला को कार्य कर पूरा करने में कितना समय लगेगा? भाई माला दो यूनिट करेगी, टोटल काम सोलह है तो सोलह बटा दो कितना दिन लगेगा? आठ दिन लगेगा। ये सारा एफिशिएंसी बेस्ड क्वेश्चन है, बहुत आसान बहुत सरल सा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है ए और बी के प्रदर्शन का अनुपात। प्रदर्शन का अनुपात मतलब एफिशिएंसी का अनुपात है, ठीक है ना। सिक्स इलेवन है, यदि ए किसी कार्य को करने के लिए बी से पैंतीस दिन अधिक लेता है तो बी अकेले इसे कितने दिनों में पूरा करेगा? देखो अगर मैं एफिशिएंसी की बात करूं, एफिशिएंसी की बात करूं, ई ए अपन ई बी, ये कितना दिया हुआ? छह बटा ग्यारह दिया ना, छह बटा ग्यारह। अब बोल रहा है कि ए किसी कार्य को करने के लिए बी से पैंतीस दिन अधिक लेता है, तो मैं ये कहूं ए पैंतीस दिन अधिक लेता है, ए पैंतीस दिन अधिक लेता है तो बी अगर एक्स डेज में काम करता है, बी अगर एक्स डेज में काम करता है तो बी का जो दिन है वो ऊपर जाएगा और ये एक्स प्लस थर्टी फाइव नीचे आएगा। तो बी अकेले इसे कितने दिनों में पूरा कर सकता है, तो एक्स की वैल्यू ही बतानी है, ये बी की है और ए बी से पैंतीस दिन ज्यादा ले रहा है। हमने अभी बताया कि जो ई ए अपॉन ई बी होगा, जो इफिशियंसी होगा, नंबर ऑफ डेज के यूनिवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, डायरेक्टली नहीं होता है। तो ई ए अपॉन ई बी है तो जो डेज होगा वो बी का ऊपर होगा, ए का नीचे होगा। अब छह बटा ग्यारह, अब एक्स बी की वैल्यू ऐसी रख दो जो छह बटा ग्यारह आ जाए। अगर हम ये पैंतीस रखते हैं तो नहीं आएगा, पैंतीस रखते हैं नहीं आएगा, क्या बयालीस में आ जाएगा? देखो जरा, क्या बयालीस में आ जाएगा? बयालीस अपॉन बयालीस प्लस पैंतीस, ऑप्शन रख के भी चेक कर सकते हो ना डायरेक्टली एक्स से सॉल्व करने के लिए। तो ये अगर मैं देखूं तो सात छंग बयालीस और सात छंग बयालीस, सात पता पैंतीस आ गया, six upon six plus five. तो ये जो सेटिस्फाई कर रहा है वो क्या सेटिस्फाई कर रहा है? बयालीस सेटिस्फाई कर रहा है। तो एक्स की कितनी वैल्यू होगी? बयालीस वैल्यू होगी, एक्स की फोर्टी टू वैल्यू होगी, और एक्स जो हमने माना था वो बी द्वारा लिया गया दिन माना था, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ये देखो डायरेक्ट फॉर्मूला बेस था, जो सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि ई ए अपॉन ई बी जो होगा वो होगा नंबर ऑफ डेज बी का upon number of days A का, क्योंकि यूनिवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं होता है। अगला क्वेश्चन देखो, ए बी से तीन गुना अधिक कुशल है। ध्यान से देखना, ए बी से तीन गुना कुशल है, इसका मतलब है कि अगर एक बी की इफिशियंसी एक है तो ए की इफिशियंसी तीन है। ये इफिशियंसी लिख दूं मैं ऊपर, वह एक कार्य को 20 से 60 दिनों में कम समय में पूरा करता है। ए और बी मिलकर उस कार्य को कितने दिनों में पूरा करेंगे? अब अगर मैं इसका रेशियो निकाल लूं एफिशिएंसी का, अगर ई ए अपॉन ई बी निकाल लूं तो ये तीन रेशियो वन आ जाएगा। भाई इसकी तीन है, इसकी रेशियो वन है, तीन गुना ज्यादा एफिशिएंट है। तो ये बोल रहा है कि बी जितना भी डेज लेगा, मान लो एक्स डेज ले रहा है, तो एक्स जो है उससे कम दिन लेगा, साठ दिन कम लेगा, तो एक्स माइनस सिक्सटी डेज लेगा, एक्स माइनस सिक्सटी डेज लेगा। अब अपने को निकालनी क्या है कि ए और बी मिलकर उस कार्य को कितने दिन में कर लेंगे, ए और बी उस कार्य को मिलकर कितने दिन में कर लेंगे। यहां आप एक्स के लिए सॉल्व कर सकते हो, three x minus one eighty is equal to x, ये हो गया two x is equal to one eighty और एक्स इज इक्वल टू हो गया नाइन्टी, एक्स हो गया नाइन्टी। जो बी होगा, ध्यान से देखना, ए हो गया बी हो गया, जो बी होगा वो हमने निकाला कितना, नब्बे दिन में लेगा, ए जो है इससे कितना साठ दिन कम लेगा, ये तीस दिन कम लेगा। अब तीस और नब्बे का जो एलसीएम होगा वो नब्बे दिन ही आएगा। अगर एफिशिएंसी यहाँ दोनों की अगर निकाला जाए तो ये तीन था, ये वन था, ए प्लस बी की एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी, ए प्लस बी की एफिशिएंसी चार हो जाएगी। तो नब्बे था, नब्बे बटा चार, ए प्लस बी दोनों अगर मिलके काम करेंगे तो चार यूनिट दिन का काम करेंगे, नब्बे यूनिट काम खत्म करना है, तो ये दो हो जाएगा, ये हो जाएगा पैंतालीस और बाईस सही एक बटा दो, ये आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन ए। मतलब इतना ही आसान क्वेश्चन होता है अगर आप सही से चीज़ों को समझ पाओ तो। अगला क्वेश्चन जरा ध्यान से देखो, थोड़ा लंबा बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। मयंक शिशु की तुलना में पचास परसेंट अधिक कुशल है। मयंक शिशु की तुलना में पचास परसेंट अधिक कुशल है। इस वाली लाइन को आप तुरंत लिख सकते हो अगर आपका रेशियो का चैप्टर और परसेंटेज का चैप्टर तमीज से पढ़ा हुआ है। हम बात कर रहे हैं मयंक की, हम बात कर रहे हैं शिशु की। मयंक को एम से, शिशु को एस से लिख रहे हैं। मयंक शिशु की तुलना में पचास परसेंट अधिक कुशल है, तो अगर ये दो है तो ये तीन है, ये दो है, मतलब अगर शिशु सौ दिन लेता है तो मयंक डेढ़ सौ दिन लेगा क्योंकि पचास परसेंट अधिक कुशल है। सॉरी, मतलब अगर इसकी एफिशिएंसी सौ है तो इसकी एफिशिएंसी डेढ़ सौ है, पचास परसेंट ज़्यादा है ना, अगर इसकी सौ है तो इसकी डेढ़ सौ है, मतलब थ्री टू का रेशियो है, सिंपल सी बात है। तो मयंक तीन और शिशु की एफिशिएंसी दो हो गई। अब आगे देखो, शिशु अकेले काम को तीस घंटे में कर सकता है। शिशु अकेले काम को कितने घंटे में कर सकता है? थर्टी आवर में कर सकता है। शिशु काम करना शुरू कर देता है और जब मयंक उसके साथ जुड़ता है तो वह पहले की, अगर, अगर मैं बात करूं, अगर शिशु तीस घंटे में कोई काम को कर सकता है तो सेम काम को मयंक कितने घंटे में कर सकता है, निकाल सकते हो कि नहीं? बिल्कुल निकल जाना चाहिए, बिल्कुल निकल जाना चाहिए।
कैसे निकालोगे? आपको पता है तीन बटा दो जो होगा वो होगा तीस बटा जो नंबर ऑफ मयंक के द्वारा जो नंबर ऑफ डेज लगेगा, मयंक के द्वारा जो नंबर ऑफ डेज लगेगा, तो यहाँ से काटोगे ये दस हो जाएगा और मयंक का जो डेज लगेगा वो हो जाएगा आपका बीस। मतलब अगर ये तीन के, दो के रेशियो में था, ये दो तीन के रेशियो में हो जाएगा, ये बीस के रेशियो में हो जाएगा। अब आपकी बात निकल गई, टोटल काम मान लो, टोटल काम कितना हो जाएगा साठ, और पहले से तीन और दो का आपने इनका निकाल रखा है एफिशिएंसी। अब जैसा जैसा क्वेश्चन कहता जा रहा है वैसे वैसे करते चले जाओ। शिशु काम करना शुरू कर देता है और जब मयंक उसके साथ जुड़ता है तो वह पहले ही बारह घंटे काम कर चुका था। कौन काम? शिशु काम करना स्टार्ट करता है। शिशु ने काम स्टार्ट किया, इसकी जो एफिशिएंसी है वो दो की एफिशिएंसी है और बारह घंटे इसने काम किया, तो कितना यूनिट काम कर लिया है? चौबीस यूनिट काम कर लिया है। बचा कितना यूनिट रह गया है? माइनस ट्वेंटी फोर करोगे, थर्टी सिक्स यूनिट बचा हुआ है। अब इसके बाद क्या होता है? इसके बाद यह होता है कि दूसरा वाला बंदा जो मयंक है उसको ज्वाइन कर लेता है। शेष कार्य को पूरा करने के लिए शिशु और मयंक को एक साथ कितने घंटे काम करने लगा? शेष काम छत्तीस बचा हुआ है और दोनों मिलकर पांच यूनिट काम करते हैं। छत्तीस यूनिट काम करना है और दोनों साथ में मिलकर पांच यूनिट काम करते हैं, और अगर समय, समय निकालोगे तो कितना हो जाएगा? पांच सत्ते पैंतीस और पांच दूनी दस, तो सेवन पॉइंट टू आवर्स में बचा हुआ काम दोनों मिलकर खत्म कर देंगे। सेवन पॉइंट टू आवर्स में बचा हुआ काम खत्म कर लेंगे। अगर इनकी एफिशिएंसी का रेशियो थ्री रेशियो टू है तो नंबर ऑफ डेज का रेशियो टू रेशियो थ्री होगा, जस्ट रिवर्सल होगा। समझ में आया? तो तीन की वैल्यू तीस हो गई, दो की वैल्यू बीस हो जाएगी, तो टोटल वर्क हमारा साठ हो गया। बारह घंटे काम किया जो है इसने, तो बारह दूनी चौबीस घंटे काम निपटा लिया चौबीस यूनिट का, छत्तीस यूनिट बचा हुआ जो दोनों मिलके करेंगे, और इनकी कंबाइंड एफिशिएंसी पांच है तो छत्तीस बटा पांच करेंगे, सेवन पॉइंट टू आवर्स आपका आ जाएगा। ये बहुत आसान, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन था। इसके बाद एक थोड़ा और डेप्थ लेवल का क्वेश्चन देखते हैं। ए की दक्षता बी की दक्षता का तीन बटा चार है। ए की दक्षता बी की दक्षता का तीन बटा चार है, मतलब ए की एफिशिएंसी तीन है तो बी की एफिशिएंसी चार है। दक्षता का मतलब यही हो गया ना, रेशियो निकालोगे तो तीन बटा चार आ जाएगा। और बी की दक्षता सी की दक्षता का एटी परसेंट है, मतलब ये जो चार है वो किसका एटी परसेंट है? वो पांच का होगा। पांच का एटी परसेंट कितना होता है? चार होता है। और ये सी की एफिशिएंसी होगी। यदि ए बी और सी एक साथ कार्य करने की तुलना में एक सौ बीस दिन अधिक समय लेते हैं, सॉरी ए बी और C, if A takes one twenty more days than that of B and C, मतलब ये बोल रहा है कि ए बी और सी के एक साथ काम करने की तुलना में एक सौ बीस दिन अधिक समय लेता है, तो एक निश्चित कार्य को पूरा करने के लिए तो वे एक साथ कार्य करते हुए कार्य को कितने दिनों में पूरा करेंगे।
ए बी और सी से 120 दिन अधिक लेता है, ए बी और सी से 120 दिन अधिक लेता है, बस इतनी सी बात है। अच्छा, हिंदी में थोड़ा कॉमा और इसको पढ़ने में दिक्कत होता है, अंग्रेजी में पढ़ लेते हैं। If A takes 120 more days than that of B and C working together to finish a certain piece of work, then in how many days working together they will finish the work. ये बात स्टार्टिंग के लाइन से समझ में आ गई है, इफिशियंसी, इफिशियंसी समझ में आ गई भाई। 3-4 का रेशियो ए और बी में दिया हुआ है और बी सी का 80% है, बी सी का 80% है, तो सी कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा यूनिट। अब ध्यान से इस क्वेश्चन को देखो, अगर मैं ये कहूँ इफ ए टेक्स, मतलब ए की बात हो रही है अलग से और बी और सी की कंबाइंड बात हो रही है, कितनी, बी और सी की कंबाइंड बात हो रही है, हो रही है ना। मैं ए का अगर इफिशियंसी देखूँ तो ए की इफिशियंसी 3 हो जाएगी, बी और सी की कंबाइंड इफिशियंसी देखूँ तो 9 हो जाएगी, हो जाएगी। इसका मतलब है कि ए जितना डेज लेगा और बी और सी जितना डेज लेगा, मतलब इनके इफिशियंसी का रेशियो कितना हो गया, वन रेशियो थ्री। तो इनके डेज का रेशियो कितना हो जाएगा, अगर मैं डेज के रेशियो का बात करूँ तो थ्री रेशियो वन हो जाएगा, थ्री रेशियो वन हो जाएगा। मतलब ए अगर 3 दिन लेगा तो बी और सी 1 दिन लेंगे। अब क्वेश्चन में आओ, if A takes 120 more days, भाई ये अगर एक दिन ले रहे हैं, 3 दिन ले रहे हैं, तो दोनों का डिफरेंस कितना है, 2। बी और सी एक दिन ले रहे हैं तो ए 2 दिन ज्यादा ले रहा है, बी और सी एक दिन ले रहे हैं तो ए 2 दिन ज्यादा ले रहा है, और क्वेश्चन में दिया हुआ है इस 2 की वैल्यू 120 है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक यूनिट की वैल्यू 60 हो जाएगी, 3 यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 180 हो जाएगी। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये निकल के आ रहा है बी और सी जो है वो कितना लेते हैं, बी और सी मिलके 60 दिन लेते हैं और जो ए लेता है वो 180 लेता है, यही ना, 180 लेता है। अगर मैं टोटल वर्क एज्यूम करूँ इस नंबर ऑफ डेज के हिसाब से तो 180 हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 180। A plus B plus C की अगर मैं एफिशिएंसी को ऐड करना चाहूँ, A plus B plus C की एफिशिएंसी को ऐड करना चाहूँ तो 1 प्लस 3 4 यूनिट हो जाएगा, तो 4 से डिवाइड कर दो, जैसे 4 से डिवाइड करोगे 4 चौका 16 होगा, 4 पंचे 20 हो जाएगा, तो कितना डेज लगेगा, 45 दिन लगेगा, और ऑप्शन आपका सी करेक्ट हो जाएगा। I hope मेरी बात पूरी तरीके से समझ पाए होगे। अगर नहीं समझ पाए होगे, ठीक है ना, तो मैं एक बार फिर से इसको समझाता हूँ, फिर से इसको समझाता हूँ, इरेज करता हूँ, फिर से समझाता हूँ। क्वेश्चन अच्छा था, मस्त था, दिमाग लगा के करने वाला था। पिछली क्लासेस अगर आपने कर रखी है तो ये बहुत आसानी से समझ में आ गया होगा। आप वीडियो को दोबारा रिपीट भी कर सकते हो, मैं दोबारा भी आपको समझा देता हूँ।
ए और बी का जो क्षमता है, क्षमता का रेशियो क्या दिया हुआ कि ए बी का तीन बटा चार है, मतलब ये तीन है तो ये चार है, और बी और सी का दिया हुआ है कि जो बी है सी का एटी परसेंट है, इसका मतलब ये अगर पांच होगा तभी तो एटी परसेंट चार होगा। तो ए बी और सी के इफिशियंसी हमें पता चल गई तीन चार पांच दिया हुआ है। क्वेश्चन में दिया हुआ कि ए बी और सी से ज्यादा लेता है, तो ए को अलग से ट्रीट किया गया है, बी और सी को अलग से ट्रीट किया गया है। तो अगर मैं इनकी इफिशियंसी भी इसी तरीके से देख लूं तो ए की इफिशियंसी तीन है, मैं यहां पे इफिशियंसी लिख देता हूं जिससे रेशियो समझ में आए। बी और सी अगर सम करोगे तो पांच चार नौ हो गया। अगर इसी को मैं रेशियो के फॉर्म में देखूं, इसका मतलब है रेशियो। अगर मैं नंबर ऑफ डेज की बात करूं कि नंबर ऑफ लिया गया डेज का रेशियो क्या होगा, तो जस्ट रिवर्स होगा क्योंकि यूनिवर्सली होता है। अब ये हो गया ए के द्वारा लिया गया डेज और ये हो गया बी प्लस सी के द्वारा लिया गया डेज। इन दोनों का जो डिफरेंस दिया हुआ है क्वेश्चन में दिया हुआ है एक सौ बीस दिन का है, तो दो की जो वैल्यू है एक सौ बीस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ए यहां पे हमारे हिसाब से दो डेज ज्यादा ले रहा है और क्वेश्चन के हिसाब से एक सौ बीस, तो यही दो एक सौ बीस के बराबर है। अब यहां से अगर हम निकालें तो एक की वैल्यू हो गई साठ और तीन की वैल्यू हो गई एक सौ अस्सी, मतलब B plus C sixty days ले रहा है तो ए जो है एक सौ अस्सी दिन ले रहा है। अगर मैं इसका एलसीएम ले लूं टोटल वर्क, तो इनके एलसीएम हो जाएगा एक सौ अस्सी और इफिशियंसी वापस निकालूंगा तो ए की इफिशियंसी वन आएगी और इसकी जो है तीन, ऑलरेडी निकाल के रखे ही हो वन तीन। तो total A plus B plus C की इफिशियंसी कितनी हो जाएगी अगर तीनों एक साथ काम करते हैं तो, तो वन प्लस थ्री कितना हो जाएगा फोर। टोटल वर्क आपने एलसीएम में निकाल लिया है वन ट्वेंटी और तीनों की इफिशियंसी जोड़ी है तो ये क्या हो गई, चार हो गई है। जैसे ये चार हो गई है डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा पैंतालीस और आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। समझ में आई बात? इतना ही प्यारा, इतना ही बेहतरीन और इतना ही मजेदार क्वेश्चन था। चलो इसके डेप्थ में और घुसते हैं एफिशिएंसी के। एक कार्य को पूरा करने में बी और सी के समान समय लेता है, यहां टाइम दिया हुआ है। ए किसी काम को करने में बी और सी का समान समय लेता है, मतलब वन रेशियो वन में है। समझना बात को, ये किसका रेशियो है ध्यान से देखना, डेज का समान समय लेता है। जबकि ए और बी मिलकर इस कार्य को दस दिनों में कर सकते हैं। ए प्लस बी किसी काम को मिलकर दस दिनों में कर सकते हैं। सी अकेले इस कार्य को पचास दिनों में कर सकता है। सी इसी कार्य को कितने दिनों में कर सकता है, पचास डेज में कर सकता है। अकेले बी द्वारा इस कार्य को कितने दिनों में पूरा किया जा सकता है, पूछ रहा है कि बी अकेले इस कार्य को कितने दिनों में पूरा कर सकता है। इन क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखो, बहुत कायदे से घुमाया गया है, मतलब बहुत मस्त से बड़े वाला घुमाया गया है। अगर ये डेज का रेशियो है, इसका मतलब एफिशिएंसी का दोनों का रेशियो क्या हो जाएगा, एफिशिएंसी का रेशियो भी वन रेशियो वन ही होगा, क्योंकि रिवर्स भी करोगे तो वन रेशियो वन आएगा।
अगर हम ये मान ले, अगर हम ये मान ले कि जो टोटल वर्क है, ध्यान से देखना, टोटल वर्क है कितना हो गया दस पचास कैल्शियम कितना हो गया पचास, ध्यान से देखना पचास हो गया। तो ए प्लस बी की इफिशियंसी निकाल लो, ए प्लस बी की इफिशियंसी पांच आ जाएगी, आएगी ए प्लस बी की इफिशियंसी पांच आ जाएगी। और सी की अगर इफिशियंसी निकालोगे तो कितनी हो जाएगी, एक यूनिट इफिशियंसी हो जाएगी, हो जाएगी इफिशियंसी एक यूनिट। और अगर मैं इसको जोड़ दूं, A plus B plus C जोड़ दूं अगर, तो कितना नंबर ऑफ डेज लगेगा वो अपने को पता नहीं है, निकल भी जाएगा, पांच एक छह। A plus B plus C की इफिशियंसी छह हो जाएगी। और यहां पे अगर आप efficiency A plus B plus C की निकालोगे तो वन प्लस वन कितना हो जाएगा, अगर इसमें निकालोगे A plus B plus C की जो इफिशियंसी हो जाएगी वन प्लस वन टू हो जाएगी। और यहां निकाला A plus B plus C की वैकेंसी वो जो है तो छह आ गई। इसका मतलब ये दो की जो वैल्यू है वो किसके बराबर है, छह के बराबर है। ध्यान से देखना, यहां से जो हमने जोड़ा दो आया, यहां से जो निकाला ए प्लस बी की ये छह आ गई, तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी तीन। अब इस एक की वैल्यू तीन हो गई, इस एक की वैल्यू तीन हो गई, तो ये तीन हो गया और ये तीन हो गया एग्जैक्ट वैल्यू में, किसकी इफिशियंसी तीन हो गई, इसकी इफिशियंसी तीन हो गई। तो ए की इफिशियंसी तीन हो गई तो बी की इफिशियंसी कितनी होगी, बी की इफिशियंसी दो हो जाएगी, बी की इफिशियंसी दो हो जाएगी। ए की इफिशियंसी पता ही चल गई है और ए प्लस बी की इफिशियंसी पांच है, तो बी की इफिशियंसी कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। क्या पूछा रहा है, अकेले बी द्वारा इस कार्य को कितने दिनों में पूरा हो सकता है। टोटल वर्क पचास है, बी की इफिशियंसी अपने को पता चल गई दो है, तो कितना समय लगेगा, पच्चीस दिन लगेगा। ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। I hope कि आप पूरा का पूरा स्ट्रक्चर समझ पाए होंगे। ये एफिशिएंसी का गेमा खेलना है। चलो अगला प्यारा सा क्वेश्चन देखते हैं। एक कार्य को पूरा करने में एक साथ बी प्लस सी से तीन गुना अधिक समय लेता है। ए किसी काम को बी प्लस सी से तीन गुना अधिक समय लेता है। तो अगर मैं डेज का रेशियो निकालूं, ठीक है ना, टाइम का रेशियो निकालूं, तो ये अगर एक दिन लेता है तो ये कितना दिन लेगा, तीन। इनके बीच का क्या रेशियो है, थ्री रेशियो वन है। अगर मैं इसी को इफिशियंसी की रेशियो की बात करूं तो ये हो जाएगा वन रेशियो थ्री, जस्ट रिवर्सल होता है नंबर ऑफ डेज के। बी एक कार्य को पूरा करने के लिए एक साथ ए प्लस सी से चार गुना अधिक लेता है। बी एक कार्य को पूरा करने के लिए ऊपर पढ़ते हैं, B takes four times as much as A plus C together to complete a work. अगर हम बात कर रहे हैं बी की, बी के साथ किसका ले रहे हैं, ए प्लस सी का, ध्यान से देखते रहिए। और अगर मैं डेज का लेता हूं तो क्या कह रहा है कि बी टेक्स फोर टाइम्स, ये चार गुना लेता है अगर ये एक ले रहा है तो ये इसका रेशियो है। अगर एफिशिएंसी का रेशियो निकाले तो ये वन रेशियो फोर हो जाएगा, ध्यान से देखते रहना।
आगे की कहानी, if all the three working together can complete the work in twenty days, अगर सारे लोग साथ में काम करते हैं, सारे लोग साथ में काम करते हैं, मैं यहाँ लिख देता हूँ A plus B plus C, ये तीनों लोग काम करते हैं तो कितने दिन में कंप्लीट कर लेंगे, ट्वेंटी टू डेज में, ट्वेंटी टू डेज में कंप्लीट कर लेते हैं। Then find the number of days A B and C alone will take the complete this work. अब ये जो डेटा ये दोनों दिया हुआ ना, इन दोनों डेटा से आपको मैच करा के क्या करना है, A plus B plus C की इफिशियंसी कंबाइंड निकालनी है। क्या निकालनी है, A plus B plus C की कंबाइंड वैकेंसी निकालनी है। भैया देखो यहाँ पे efficiency A B plus C की कितनी आई, वन रेशियो थ्री। यहाँ से अगर मैं A plus B plus C की वैकेंसी अगर एफिशिएंसी निकालूं तो कितना होगा, तीन एक चार, ध्यान से देखना तीन एक चार हो जाएगा। यहाँ से अगर मैं B plus A plus C की एफिशिएंसी निकालूं, B plus C plus A की एफिशिएंसी निकालूं, अगर तीनों को जोड़ दूं बी सी और ए की एफिशिएंसी, तो चार एक पाँच हो जा रहा है। दोनों बराबर नहीं है, दोनों बराबर नहीं है। इसका मतलब यह है कि हम यहाँ पाँच का गुणा कर दें और यहाँ चार का गुणा कर दें। अगर हम ऊपर पाँच का गुणा कर दें और नीचे चार का गुणा कर दें तो बराबर आ जाएगी। पाँच का गुणा करेंगे तो पाँच पंद्रह, इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, बीस। अब यहाँ चार का गुणा किए हैं तो यहाँ चार हो जाएगा और यहाँ पे चार चौका सोलह, सो सोलह चार बीस। अब यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, बीस। अब दोनों हो गए बराबर, दोनों हो गए बराबर। अब जब ये बराबर हो जाएंगे तो आपको यहां से ये पता चल पा रहा है कि ए की इफिशियंसी कितनी है, पांच। ए की इफिशियंसी पांच निकल के आ गई ना अब एग्जैक्टली, क्योंकि दोनों बराबर हो गया तो ए की इफिशियंसी पांच हो गई। यहां पे बी की इफिशियंसी कितनी हो गई, बी की इफिशियंसी चार हो गई, बी की इफिशियंसी चार हो गई। और तीनों की कितनी है, बीस, तो सी की कितनी इफिशियंसी हो गई, बारह। सी की कितनी इफिशियंसी हो गई, बारह। यही ना, A plus B plus C की इफिशियंसी ट्वेंटी हो गई। यहां पे देखोगे ए की जो इफिशियंसी है वो पांच निकल के आ गई है, ठीक है ना, और अगर बी की इफिशियंसी यहां पे देखो तो चार निकल के आ गई है। कितनी निकल के आ गई, चार निकल के आ गई है। तो बचा हुआ सी की इफिशियंसी कितनी हो गई, पांच चार नौ ग्यारह हो जाएगी। कितनी, ग्यारह हो जाएगी। आ गई ग्यारह। अगर मुझे टोटल वर्क निकालना है, अगर मुझे टोटल वर्क निकालना है, ध्यान से देखिए, अगर मुझे टोटल वर्क निकालना है तो मुझे तीनों की इफिशियंसी पता है बीस और नंबर ऑफ डेज लिया गया है बाईस, नंबर ऑफ डेज लिया गया है बाईस, तो टोटल वर्क कितना हो गया, A plus B plus C की इफिशियंसी ट्वेंटी है और इनके द्वारा नंबर ऑफ डेज लिया गया बाईस, तो टोटल वर्क हो गया बीस गुणे बाईस। अब हमें पता करना है कि ए ने कितना दिन लिया, ए ने कितना दिया, तो टोटल वर्क हमारा कितना है, बीस गुणे बाईस, और ए की इफिशियंसी कितनी? पाँच, तो पाँच चौका बीस, तो ए द्वारा जो लिया गया समय अट्ठाईस हो गया। अगर मैं बी की बात करूं तो टोटल वर्क है बीस इंटू बाईस और बी की इफिशियंसी है चार, तो ये पाँच कट गया और ये हो गया पाँच दूना दस, पाँच दूना दस, एक ग्यारह। और सी की अगर बात करूं, सी की अगर बात करूं तो ध्यान से देखना कि बीस गुणे बाईस है और इफिशियंसी कितनी है ग्यारह, तो ग्यारह दूनी बाईस, चालीस दिन लगेंगे। अब देखो कहां पे दिया हुआ है अट्ठासी एक सौ दस, अट्ठासी एक सौ दस चालीस, डी ऑप्शन में दिया हुआ है यहाँ पे अट्ठासी एक सौ दस और चालीस डेज लगेगा। समझ में आया ये सारा कैलकुलेशन कैसे करते हैं? इसमें रेशियो भी इस्तेमाल हुआ है, इसमें ब्रेन भी इस्तेमाल हुआ है, इसमें प्रोपोर्शनलिटी का कंसेप्ट भी इस्तेमाल हुआ है। मैं उम्मीद करता हूं इस क्वेश्चन को समझ पाएंगे। बहुत क्लासी, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत तगड़ा क्वेश्चन था। लेकिन अगर आपके दिमाग में स्टेप्स क्लियर है ना तो इस क्वेश्चन को बहुत आसानी से सॉल्व कर लोगे, पर अगर स्टेप्स ही क्लियर नहीं है तो बहुत दिक्कत होता है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। ए एक बटा छह समय में बी की तुलना में आधा काम करता है। ए एक बटा छह समय में बी की तुलना में आधा काम करता है। यदि वो एक साथ कार्य कर कार्य को पूरा करने में दस दिन लेते हैं तो बी से अकेले करने में कितना समय लेता है? इसमें बस थोड़ी सी वेरिएशन की गई है, कैलकुलेशन ज़्यादा है नहीं। देखो क्या कहा गया है, ए एक बटा छः समय में, मतलब ए और बी का अगर समय का रेशियो लूं, ये एक लेता है तो ये छः लेता है, छः गुना ज़्यादा ले रहा है ना, एक बटा छः समय में, नहीं नहीं एक बटा छः समय का मतलब हो गया ये छः गुना ले रहा है तो ये ले रहा है। लेकिन ध्यान से देखो बी की तुलना में आधा काम करता है। बी अगर एक काम कर रहा है तो ये क्या काम कर रहा है, वन बाई टू काम कर रहा है। तो पूरा काम करने के लिए कितना समय लेगा, इसका दो गुना समय लेगा। कितना समय लेगा, दो गुना समय लेगा। तो इनके नम, लिए गए नंबर ऑफ डेज का, इनके द्वारा लिए गए नंबर ऑफ डेज का रेशियो क्या हो जाएगा, वन रेशियो थ्री हो जाएगा। अगर इफिशियंसी का रेशियो निकाले तो थ्री रेशियो वन हो जाएगा। क्या कहा जा रहा है, बोला जा रहा है कि जो ए प्लस बी डेज ले रहे हैं, ए प्लस बी जो नंबर ऑफ डेज ले रहे हैं दस, और अगर मैं ये बोलूं कि इन दोनों की इफिशियंसी का सम कितना है चार, तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा? टोटल वर्क होता है इफिशियंसी ए प्लस बी की इंटू उनके द्वारा लिया गया दिन, तो टोटल वर्क हो जाएगा चालीस। पूछा है कि ए कितने दिनों में कंप्लीट करेगा और बी कितने दिनों में कंप्लीट करेगा, बी का ही पूछा है, तो बी की जो इफिशियंसी है वन है, टोटल वर्क चालीस है, तो इसके द्वारा लिया गया समय चालीस बटा एक, मतलब आपके पास ऑप्शन ए होगा जो वो करेक्ट हो जाएगा। अगर ए का पूछता तो ये चालीस बटा तीन हो जाता, चालीस बटा तीन हो जाता, या यूं कह सकते हो तेरह से ही एक बटा तीन डेज हो जाता। समझ में आई बात? इतने ही प्यारे प्यारे अच्छे क्वेश्चन आते हैं। ये आपके टीयर वन में आया था, मेंस में इस तरीके का क्वेश्चन मतलब पहले आया करता था, अब तो नहीं आएगा, आजकल तो लेवल ही बहुत आसान हो गया। अगला क्वेश्चन देखो, ए तीन बटा चार समय में बी की तुलना में आधा काम करता है, तीन बटा चार समय लेता है।
ए और बी का अगर रेशियो निकालना हो किसका, डेज का, ध्यान से देखना। बी की तुलना में तीन बटा चार लेता है, तो ये तीन दिन लेगा तो ये चार दिन लेगा, लेकिन काम कितना करता है, आधा काम करता है। ये कितना काम करता है, आधा काम करता है। तो अगर पूरा काम करेगा, तीन दिन में आधा काम कर रहा है तो छह दिन में क्या काम करेगा, वो पूरा काम करेगा। तो सिक्स और बी फोर हो जाएगा, रेशियो निकालोगे थ्री रेशियो टू हो जाएगा नंबर ऑफ डेज का। अगर इफिशियंसी का रेशियो निकालोगे, अगर इफिशियंसी का रेशियो निकालोगे तो ये क्या हो जाएगा, टू रेशियो थ्री हो जाएगा। अब क्या कह रहा है, यदि वो एक साथ एक कार्य को पूरा करने में अट्ठारह दिन लेते हैं तो बी से अकेले कितने दिन में कर सकता है। इफिशियंसी का सम ए प्लस बी दोनों का कितना हो जाएगा, पांच। टोटल वर्क कितना आ जाएगा, टोटल वर्क जो होता है, अगर इफिशियंसी आपको ए प्लस बी की पता है जो कि दिया हुआ है पांच, इनके द्वारा लिया गया नंबर ऑफ डेज, ये हो गया टोटल वर्क। अब क्या पूछ रहा है कि बी कितने दिन में इस पूरे काम को निपटा देगा, तो जो डेज निकालना वो बी का निकालना है, तो टोटल वर्क हो गया पांच गुणे अट्ठारह और डिवाइडेड बाई इसकी इफिशियंसी, इसकी इफिशियंसी तीन है, तीन छक अट्ठारह मतलब पाँच छक्का तीस दिन। बी अकेले इसको तीस दिन में निपटा देगा, जो कि ऑप्शन नंबर सी होगा वो आपका सही होगा। समझ भाई, इतना ही प्यारा क्वेश्चन, इतना ही मस्त और बढ़िया एकदम चंगा सा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन के वेरिएशंस अब देखना थोड़े डिफिकल्ट आएंगे। ए प्लस बी एक कार्य को चौदह दिनों में कर सकता है। चलो लिखते हैं, ए प्लस बी किसी काम को चौदह दिन में कर सकता है। ए तीन से एक बटा दो दिनों के लिए काम करता है और बी ग्यारह से एक बटा दो दिनों के लिए काम करता है। ए की बात हो रही है, ए तीन से एक बटे दो दिनों के लिए काम करता है और बी ग्यारह से एक बटा दो दिनों के लिए काम करता है, तो आधा काम पूरा हो जाता है। ए भैया साढ़े तीन दिन काम करता है और बी साढ़े ग्यारह दिन काम करता है, तो आधा काम पूरा हो जाता है। बी अकेले इस कार्य को कितने दिनों में पूरा कर सकता है? तो अगर मैं ये कहूं कि ए प्लस बी दोनों अगर काम करते तो ए छः दिन काम करता। अगर ए की एफिशिएंसी, ध्यान से देखना, अगर ए की एफिशिएंसी ए मान ले और ये छः दिन काम कर ले, और बी की एफिशिएंसी बी मान ले और पूरा वो तेईस दिन अगर काम कर ले, तेईस दिन काम कर ले, तो जो काम होगा वो पूरा हो जाएगा। काम क्या हो जाएगा? काम होगा वो पूरा हो जाएगा। भाई आधा काम साढ़े तीन साढ़े ग्यारह में कर रहे थे, अब मैं मान लूं कि ये सिक्स छः दिन पूरा काम कर लेगा, सॉरी सात दिन, सात दिन पूरा काम कर ले, इसकी एफिशिएंसी ए हो और ये तेईस दिन पूरा काम कर ले, इसकी एफिशिएंसी बी हो, तो ये काम पूरा का पूरा खत्म कर लेगा, काम पूरा का पूरा खत्म कर लेगा। ये बात हो जाएगी, ये बराबर टोटल वर्क हो जाएगा, टोटल वर्क हो जाएगा। जो क्वेश्चन कह रहा है उतनी बात से हम लोगों ने ये निकाल लिया। निकालना क्या है हमको, यही हमें डेटा दिया, दिया हुआ बी अकेले इस कार्य को करने के बाद जो है कितने दिन में इसे पूरा करेगा। तो अगर हम बी की बात करें तो टोटल वर्क हमारा ये है, बी की एफिशिएंसी अगर बी है, बी की एफिशिएंसी अगर बी है तो उसे कितना दिन लगेगा काम करने में, तो बी से भाग दे दोगे तो seven A upon B plus twenty three यही लगेगा। मतलब तेईस दिन से आपको सात ए बटा बी होगा, ए और बी जहां उसकी इफिशियंसी है, ए और बी जहां उसकी इफिशियंसी है। अब ए और बी की आपको इफिशियंसी निकालनी है, डेटा आपको ये दिया हुआ है कि ए प्लस बी किसी काम को चौदह दिन में कर सकता है, ठीक है ना। और ए की इफिशियंसी ए है, बी की इफिशियंसी बी है, ए की इफिशियंसी ए है, बी की इफिशियंसी बी है, तो ये हो गया चौदह दिन काम कर रहा है, तो टोटल वर्क अगर यहां से निकालोगे, टोटल वर्क अगर यहां से निकालोगे तो fourteen times A plus B हो जाएगा। ये होगा आपका, क्योंकि ए की इफिशियंसी ए मान ली, बी की इफिशियंसी बी मान ली है, चौदह दिन टोटल लगता है तो टोटल वर्क चौदह ए प्लस बी होगा। यहीं पुट कर देते हैं, यहीं पुट कर देते हैं चौदह ए प्लस बी। तो यहां पे ध्यान से देखोगे ए और बी का रेशियो मिल जाएगा अपने को, क्या मिल जाएगा, ए और बी का रेशियो मिल जाएगा। तो चौदह यहां बचा सात ए, और यहां से जब चौदह घटाओगे तो कितना हो जाएगा, नाइन बी, नाइन बी। तो इनके इफिशियंसी का रेशियो अपने को मिल गया, हमें ए बाई जो बी मिला है, ए बाई बी मिला है, वो नाइन बाई सेवन मिला है, नाइन बाई सेवन मिला है। ये इनके इफिशियंसी का रेशियो मिल गया है, और ये इफिशियंसी का रेशियो जब सम करोगे तो सोलह आ जाएगा। अगर अब आपको टोटल वर्क निकालना हो, क्या निकालना हो, टोटल वर्क निकालना हो, तो टोटल वर्क जो होगा वो इफिशियंसी इनकी दोनों की कंबाइंड सोलह है और नंबर ऑफ डेज जो ले रहे हैं वो चौदह ले रहे हैं, चौदह ले रहे हैं, टोटल वर्क निकल गया। बी की इफिशियंसी पता है हमको सात है, डिवाइडेड बाई सात कर देंगे, सात से काट देंगे, सात दूनी चौदह हो जाएगा, सोलह दूनी बत्तीस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सोलह दूनी बत्तीस डेज होगा अगर बी अकेले इस काम को करेगा तो, बी अकेले काम को करेगा तो। अब ये निकाला कैसे आपको भी पता होना चाहिए कि अगर ए की इफिशियंसी ए मान ले, बी की इफिशियंसी बी मान ले और ये चौदह दिन ले रहा है तो टोटल वर्क जो होगा वो चौदह ए प्लस बी हो जाएगा। क्वेश्चन के दूसरे हिस्से में कह रहा है कि साढ़े तीन दिन में, साढ़े तीन दिन ए काम करता है और साढ़े ग्यारह दिन बी काम करता है तो टोटल काम हो जाता है। टोटल काम तो यही हो गया। अब इसकी इफिशियंसी ए मानी है, अगर उसी को डबल कर दिया जाए, जितना ए ने किया जितना बी ने किया उसको अगर डबल कर दिया जाए तो टोटल काम हो जाएगा। तो साढ़े तीन की जगह हमने इसको सात कर दिया, साढ़े ग्यारह की जगह हमने इसको तेईस भी कर दिया, ये टोटल वर्क के बराबर हो गया, टोटल वर्क कंप्लीट हो गया। यहां से सॉल्व किया, ए बी इफिशियंसी का रेशियो आया नाइन रेशियो सेवन आया और ये वैल्यू दोनों का ए प्लस बी का वैल्यू जो है सौ सोलह हो गया, दोनों की इफिशियंसी का सम। और इस सोलह को यहाँ पे पुट किया तो चौदह गुणे सोलह हमारा टोटल वर्क मिल गया और हमें बी की इफिशियंसी पता है कि सात है, तो सोलह गुणे चौदह में सात का भाग दिया, हमारे पास बत्तीस डेटा आ गया। समझ में आया?
बस समझने की बात है कि ये रेशियो आप कैसे लगाते हो और ये रेशियो कैसे कैलकुलेट करते हो। ए प्लस बी एक कार्य को बीस दिनों में कर सकते हैं, ये लगभग सिमिलर क्वेश्चन है, लगभग सिमिलर क्वेश्चन है। ए प्लस बी किसी काम को कितने दिन में कर सकते हैं, देखना इसको जल्दी करना है आपको। ए सात दिनों के लिए काम करता है और बी सोलह दिनों के लिए काम करता है तो आधा काम हो जाता है। तो पूरा काम करने के लिए क्या करना होगा, पहले तो आप मान के चलो कि ए की इफिशियंसी है ए है, बी की इफिशियंसी बी है और ए प्लस बी की इफिशियंसी ए प्लस बी हो जाएगा, तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा, नंबर ऑफ टेट पता ही है, टोटल वर्क हो जाएगा ए की इफिशियंसी ए, बी की इफिशियंसी बी, दोनों मिलके ए प्लस बी काम करेंगे एक दिन में, बीस दिन तक काम किया है तो टोटल वर्क हमारा A plus B into twenty हो जाएगा। क्वेश्चन में बोल रहा है कि सात दिन तक ए ने काम किया है, मतलब सेवन ए काम किया है, क्योंकि इसकी इफिशियंसी हमने ए मान ली है। सात में बोला जा रहा है कि बी जो है सोलह दिन काम करता है, सोलह और बी की इफिशियंसी बी मानी है, इसमें आधा काम हो जाता है, तो मल्टीप्लाइड बाई अगर टू कर दूं इसी को, इसको दो गुना कर दूं तो यही टोटल काम होगा twenty A plus twenty B, ये twenty A plus twenty B, ये टोटल काम यहां से उठाया है। अब इसको सॉल्व कर लो, जैसे इसको सॉल्व करोगे तो सात दूनी चौदह ए हो जाएगा, यहाँ पे बीस ए है, इधर ले जाओगे तो सिक्स ए बचेगा। सोलह दूनी बत्तीस बी इधर है, बीस बी इधर लगाओगे तो बत्तीस में से बीस गया तो बारह बी बच जाएगा, बारह बी बच जाएगा। या ए अपॉन बी का अगर रेशियो निकालें, ए एफिशिएंसी का अगर रेशियो निकालें ए अपॉन बी का, तो ये बारह बटा छः कम छः, छः दूनी बारह हो गया, ठीक है ना, तो टू अपॉन वन आ गया। और ए प्लस बी अगर निकालें, ए प्लस बी निकाले एफिशिएंसी का सम, तो तीन आ गया। टोटल वर्क निकाले तो कितना हो गया, टोटल वर्क जो है ये हो गया हमारा बीस गुणे तीन साठ हो गया। अब क्या निकालना है, ए का, ए की इफिशियंसी दो है और इसको अगर दो से भाग दोगे तो दो दहा में हो जाएगा इतना और तीन दिन में तीस, तो तीस दिन में ए काम कर लेगा, ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। समझ में आया? इतना ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, इतना ही ज़्यादा आसान और मज़ेदार क्वेश्चन है। इफिशियंसी के सवाल एक बार आप समझ गए ना तो बहुत चट्ट चट्ट लगते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, ए प्लस बी एक कार्य को पांच दिनों में कर सकता है, फिर से ए प्लस बी किसी काम को पांच डेज में कर सकता है। यदि ए अपनी दक्षता के दो गुने के साथ काम करता है और बी अपनी दक्षता के एक बटा तीन के साथ काम करता है तो काम तीन दिनों में पूरा हो जाता है। अगर हम ये बोल दें कि ए की इफिशियंसी ए है, बी की इफिशियंसी बी है, ए की इफिशियंसी ए है, बी की इफिशियंसी बी है, तो टोटल वर्क कितना हो जाएगा, टोटल वर्क कितना हो जाएगा, number of days multiplied by इन दोनों की क्षमता, पांच ए प्लस बी, अगर ए का ए है बी का बी, अगर हमने क्षमता मान ली तो। अब क्या बोल रहा है कि ए अपनी दक्षता के दो गुने से काम करे, इफिशियंसी जो है उसकी ए है, लेकिन अगर वो टू ए से काम करे और आगे क्या बोल रहा है, और बी अपनी दक्षता के एक बटा तीन, मतलब बी बटा तीन से काम करें, जो सात काम करता है तो काम तीन दिनों में पूरा हो जाता है, तो दोनों की दक्षता इतनी होगी मिला के तीन दिन तक काम करता है, काम पूरा हो जाता है, काम है कितना, five A plus five B, गुणा कर लो, तीन से गुणा करोगे तो ये सिक्स ए हो जाएगा, प्लस बी में गुणा करोगे तो बी हो जाएगा, तो five A plus five B हो गया। इधर ले जाओगे तो ए हो जाएगा और इधर बी ले जाओगे तो चार बी हो जाएगा, हो जाएगा ना। अब ए बाई बी यहां से रेशियो निकालोगे, ए बाई बी निकालोगे तो ये हो जाएगा four upon one, four upon one हो जाएगा। और ए प्लस बी निकालोगे तो दोनों की दक्षताओं का सम निकालोगे तो पांच हो जाएगा, कितना हो जाएगा पांच। टोटल वर्क कितना होगा, पांच गुणे पांच पच्चीस, टोटल वर्क कितना हो जाएगा पच्चीस। अब निकालना क्या, जरा ध्यान से देखो, ए का निकालना है, ए का निकालना है तो ए जो है इसकी एफिशिएंसी चार है, तो पच्चीस बटा चार हो जाएगा, पच्चीस बटा चार हो जाएगा, तो चार छः चौबीस और चार दूनी आठ, चार पच्चीस पच्चीस, तो सिक्स पॉइंट टू फाइव आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ए को छः दशमलव दो पाँच दिन लगेंगे। इतनी ज़्यादा आसान क्वेश्चन था यार, कुछ क्वेश्चन में था ही नहीं। चलो अगला क्वेश्चन करो। ए प्लस बी एक कार्य को पांच दिनों में कर सकता है, यदि ए अपनी दोगुनी दक्षता के साथ कार्य करता है और बी अपनी आधी दक्षता के साथ कार्य करता है तो कार्य चार दिनों में पूरा हो जाएगा। ए और बी अकेले इस कार्य को कितने दिनों में पूरा करेंगे? पिछले क्वेश्चन का जरा सा वेरिएशन है। क्या है, ए प्लस बी किसी काम को पांच दिनों में कर सकते हैं, तो ए की एफिशिएंसी ए, बी की एफिशिएंसी बी मान ले, तो टोटल वर्क निकालें, अगर टोटल वर्क निकाले तो इसको दोनों को एक साथ काम करके पांच दिन लग रहा था, तो एफिशिएंसी दोनों का ए प्लस बी हो जाएगा multiplied by number of days हो जाएगा, टोटल वर्क हो जाएगा। अब क्या कह रहा है कि ए अपनी दो गुनी दक्षता, मतलब ए टू ए से काम करे, बी हाफ से काम करे, तो काम पूरा करने में कितना समय लगेगा, चार दिन में लगेगा। तो दोनों की एफिशिएंसी का sum multiplied by number of days, ये क्या हो जाएगा, टोटल वर्क के बराबर हो जाएगा। टोटल वर्क कितना है, five A plus five B है, है ना। अब चार को गुणा कर दो तो चार दूनी आठ ए हो गया, प्लस यहां गुणा करोगे टू बी हो जाएगा, is equal to five A plus five B. ध्यान से देखते जाओ, पांच ए आठ में से पांच ए घटाओगे तीन ए बचेगा, और टू पांच बी में से टू बी घटाओगे तो थ्री बी बचेगा। तो ए और बी का जो रेशियो होगा वो वन रेशियो वन हो जाएगा इनकी दक्षताओं का। और ए प्लस बी का सम निकालोगे, दक्षताओं का सम निकालोगे दो हो जाएगा। तो टोटल वर्क कितना हो गया, पांच गुणे दस, पांच गुणे दो, ये कितना हो जाएगा दस, ये टोटल वर्क हो गया। टोटल वर्क कितना हो गया, दस यूनिट। दोनों की दक्षता वन वन है तो नंबर ऑफ डेज कितना लगेगा, दस दस दिन लगेगा। अकेले अगर काम करेंगे दस दस दिन लगेगा, साथ में मिलकर काम करेंगे तो पांच दिन लगेगा। बस इतना ही है क्वेश्चन।
एकदम चंगे से मज़ेदार एफिशिएंसी के क्वेश्चन है। पंद्रह क्वेश्चन कराए मैंने आपको एफिशिएंसी के, बढ़िया वाले, चंगे वाले। तो ये एफिशिएंसी के क्वेश्चन मतलब ऐसे हैं जो बहुत आसान है, मतलब मैंने इसमें सारे वैरायटी कवर कर दी है। अगले लेक्चर में मैं आपके कुछ और सेक्शन पढ़ाऊंगा, मतलब ये अल्टरनेट डेज का एक कंसेप्ट आता है, उसमें बहुत क्वेश्चन ऐसे आता कि ए ने आज काम किया, बी ने उसके बाद काम किया, फिर ए ने काम किया, फिर बी ने काम किया, फिर ए ने काम किया, फिर बी ने काम किया, ऐसे बाईस दिन काम चला। तो इस पैटर्न के क्वेश्चन है जो कि मैं अगले लेक्चर में आपको सिखाऊंगा। मैं उम्मीद करता हूं कि एफिशिएंसी के सारे क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे।